Shri Krishna Janmabhoomi-Shahi Eidgah सर्वे पर रोक, सुप्रीम कोर्ट ने कहा हिंदू पक्ष की मांग स्पष्ट नहीं, हाई कोर्ट ने कमिश्नर सर्वे का दिया था आदेश। नमस्कार, मैं श्वेता आपका the khabardar news में स्वागत करती हूं। तो चलिए रुक करते हैं आज की प्रमुख खबर पर। मथुरा के Shri Krishna Janmabhoomi-Shahi Eidgah परिसर का सर्वे कराने के इलाहाबाद हाई कोर्ट के आदेश पर सुप्रीम कोर्ट ने रोक लगा दी है। मंगलवार को मुस्लिम पक्ष की याचिका पर सुनवाई के दौरान सुप्रीम कोर्ट सुप्रीम कोर्ट ने यह निर्णय लिया है। कोर्ट ने हिंदू पक्ष की ओर से हाई कोर्ट में दाखिल अस्पष्ट आवेदन पर भी सवाल उठाए हैं। कोर्ट ने हिंदू पक्ष से कहा है कि सर्वे कमिश्नर की नियुक्ति के लिए एक अस्पष्ट आवेदन दायर नहीं कर सकते, इसका मकसद स्पष्ट होना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ने मुस्लिम पक्ष की याचिका पर इस केस से जुड़े हुए हिंदू संगठन भगवान श्री कृष्ण विराजमान और अन्य से जवाब मांगा है। इस केस पर अगली सुनवाई 23 जनवरी को होगी। इसके साथ ही सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि सर्वे केस के अलावा ईदगाह से जुड़े अन्य सभी केस पर इलाहाबाद हाई कोर्ट में सुनवाई चलती रहेगी। इससे पहले 14 दिसंबर को इलाहाबाद हाई कोर्ट ने हिंदू पक्ष की याचिका स्वीकार करते हुए परिसर का सर्वे कराने के लिए कोर्ट कमिश्नर नियुक्त करने का आदेश दिया था। हाई कोर्ट ने मुस्लिम पक्ष यानी वक्फ बोर्ड की उन दलीलों को खारिज कर दिया था जिसमें उन्होंने याचिका को सुनने योग्य नहीं होने का दावा किया था। लाइव लॉ के मुताबिक वकील तहसीम अहमदी मुस्लिम पक्ष की तरफ से कोर्ट में पेश हुए हैं। उन्होंने तर्क दिया है कि हाई कोर्ट को उस याचिका पर आदेश जारी नहीं करना चाहिए जो कि उन्नीस सौ इक्यानवे वर्शिप एक्ट के तहत विचाराधीन है। वहीं वादी वकील श्याम दीवान ने सुप्रीम कोर्ट के सर्वे पर रोक लगाने के आदेश के खिलाफ आपत्ति की है। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि कोर्ट के इस आदेश के खिलाफ कुछ कानूनी पहल है। इसके बाद कोर्ट ने आदेश पर रोक लगा दी है। Shri Krishna Janmabhoomi-Shahi Eidgah के तेरह दशमलव सैंतीस एकड़ जमीन पर विवाद है। हिंदू पक्ष ने सर्वे की मांग की थी। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने इस पर अगली तारीख तक के लिए रोक लगा दी है। हिंदू पक्ष ने कहा है कि सर्वे होगा तो सब सामने आ जाएगा। सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर वादी और Shri Krishna Janmabhoomi मुक्ति निर्माण संघर्ष संघर्ष न्यास के अध्यक्ष दिनेश शर्मा ने कहा है कि हिंदू पक्ष के पास प्राचीन सबूत है। खसरा खनौती में राम हिंदू पक्ष का है। बिजली और पानी का बिल हिंदू पक्ष देता है। नगर निगम का टैक्स भी हिंदू पक्ष देता है। इसीलिए एक न एक दिन सर्वे अवश्य होगा, क्योंकि कोर्ट सबूत के आधार पर फैसला देती है। हालांकि मुस्लिम पक्ष कुछ दिनों के लिए सर्वे को रोकने में सफल हो गया है। मुस्लिम पक्ष तो यही चाहता है कि सर्वे को कुछ दिनों के लिए रुकवाया जाए, क्योंकि उसको पता है कि जब सर्वे हो जाएगा तो दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। हिंदू पक्षकारों ने समझौते को बताया है अवैध। श्री कृष्ण जन्मस्थान शाही ईदगाह मामले में 12 अक्टूबर 1968 को एक समझौता हुआ था। श्री कृष्ण जन्मस्थान ट्रस्ट के सहयोगी संगठन Shri Krishna Janmabhoomi सेवा संघ और शाही ईदगाह के बीच हुए इस समझौते में तेरह दशमलव सैंतीस एकड़ भूमि में से करीब दो दशमलव एकड़ भूमि शाही ईदगाह के लिए दे दी गई थी। हालांकि इस समझौते के बाद Shri Krishna Janmabhoomi सेवा संघ को भंग कर दिया गया। इस समझौते को हिंदू पक्ष अवैध बता रहे हैं। हिंदू पक्ष के अनुसार Shri Krishna Janmabhoomi सेवा संघ को समझौते का अधिकार था ही नहीं। उन्नीस सौ अड़सठ में हुआ समझौता क्या था? उन्नीस सौ छियालीस में जुगल किशोर बिरला ने जमीन की देखरेख के लिए Shri Krishna Janmabhoomi ट्रस्ट बनाया था। साल उन्नीस सौ सड़सठ में जुगल किशोर की मौत हो गई थी। कोर्ट के रिकॉर्ड के अनुसार उन्नीस सौ अड़सठ से पहले परिसर बहुत विकसित नहीं था। साथ ही तेरह दशमलव सैंतीस एकड़ भूमि पर कई लोग बसे हुए थे। उन्नीस सौ अड़सठ में ट्रस्ट ने मुस्लिम पक्ष से एक समझौता कर लिया। इसके तहत शाही ईदगाह मस्जिद का पूरा मैनेजमेंट मुस्लिमों को सौंप दिया गया। उन्नीस सौ अड़सठ में हुए समझौते के बाद परिसर में रह रहे मुस्लिमों को इसे खाली करने के लिए कहा गया। इसके साथ ही मस्जिद और मंदिर को एक साथ संचालित करने के बीच भी दीवार बना दी गई। समझौते में यह भी तय हुआ था कि मस्जिद में मंदिर की ओर कोई खिड़की, दरवाजा या फिर खुला नाला नहीं होगा, यानी कि यहाँ उपासना के दो स्थल एक दीवार से अलग होते हैं। याचिकाकर्ताओं का तर्क है कि उन्नीस सौ अड़सठ का यह समझौता धोखाधड़ी से किया गया था और कानूनी रूप से वैध नहीं है। उसका कहना है कि किसी भी मामले में देवता के अधिकारों को समझौते से खत्म नहीं किया जा सकता, क्योंकि देवता कार्यवाही का हिस्सा नहीं थे। खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही। फिर होगी आपसे मुलाकात ऐसी ही किसी बड़ी और खास खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए द khabardar news.
अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।